नमस्कार, राजस्थान मौसम समाचार में आपका स्वागत है। आइए जानते हैं आज राजस्थान के क्षेत्र में कैसा रहेगा मौसम, किन जिलों में बारिश और अंधड़ की संभावना रहेगी। इसके साथ ही बताएंगे आपके जिले के बारे में भी सही और सटीक जानकारी। तो आपसे निवेदन रहेगा वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। साथियों, कल भी राजस्थान के कई सारे भागों पर भारी बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिली थी, तो आज भी राजस्थान के कई सारे जिलों में तेज मूसलाधार भारी बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिलने वाली हैं। कुछ एक जिलों में तेज अंधड़ यानी आंधी तूफान की भी संभावनाएं बन रही है, उनके बारे में भी सही और सटीक जानकारी दी जाएगी। सबसे पहले देखिए अभी सुबह की लाइव सैटेलाइट तस्वीर, जिसमें राजस्थान के बाड़मेर, जालोर और कुछ सिरोही, जोधपुर के भाग को छोड़ के लगभग समस्त राजस्थान में बादलों की आवाजाही बनी हुई है। वही कोटा संभाग और अजमेर संभाग, उदयपुर संभाग के अधिकतर जिलों में आज सुबह सुबह ही बारिश की गतिविधियां जारी है, जिसमें उदयपुर से लेकर राजसमंद, पाली के भाग, वही भीलवाड़ा, कोटा, बूंदी, कुछ बारा झालावाड़ के भाग है, वही अजमेर के कुछ भाग, वही भीलवाड़ा के कुछ भाग है। यहाँ पे बारिश की गतिविधियाँ सुबह सुबह जारी हैं। आइए राजस्थान के मैप के थ्रू आपको विस्तार से बताते हैं कि आगामी 24 घंटों के दौरान राजस्थान के किन जिलों में कैसी बारिश की संभावना रहेगी। सबसे पहले शुरुआत करते हैं बीकानेर संभाग की। साथ ही बीकानेर संभाग में कल भी खंड बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिली थी। अधिकतर क्षेत्रों पर बादलों की आवाजाही बनी रही थी। तो आज भी गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, बीकानेर, साथ ही इन जिलों की बात करें तो इन जिलों में खंड बारिश की संभावना रहेगी, लेकिन कल के मुकाबले आज थोड़ी सी बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। कुछ बीकानेर के भाग है, वही गंगानगर के कुछ सीमावर्ती भाग है, यहाँ पे कुछ एक स्थानों पर तेज अंधड़ के साथ में तेज मूसलाधार बारिश की संभावनाएं बन रही हैं। वही झुंझुनू, सीकर, नागौर की बात करें तो साथ ही इन जिलों में भी आज दोपहर के बाद में अचानक से मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। वैसे सुबह से ही यहाँ पे बादलों की आवाजाही तो बनी हुई है, लेकिन दोपहर के बाद में और शाम के समय में अचानक से गर्जना वाले बादलों का निर्माण होगा और यहाँ पे भी तेज अंधड़ के साथ में बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलने वाली हैं। वही जयपुर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, दौसा, सवाई माधोपुर, टोंक, साथ ही इन जिलों की बात करें तो इन जिलों में भी आज दोपहर को तीन बजे के बाद में अचानक से मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा और शाम होते होते लगभग शाम को छः सात बजे के आसपास में और आज रात्रि को लगभग इन दोनों ही संभाग के अधिकतर जिलों में तेज गर्जना वाली स्थिति बनेगी और कुछ एक स्थानों पर तेज मूसलाधार भारी बारिश जैसी गतिविधियां भी देखने को मिलेगी। तो ज़्यादातर जिलों में है वो हल्की से मध्यम दर्जे की खंड बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिलेगी, अंदर जैसी गतिविधियां भी साथ में रहेगी और कुछ पहाड़ी और मैदानी क्षेत्रों में बारिश ज़्यादा होने के कारण कुछ नदी नालों में हल्की पानी की आवक भी देखने को मिलने वाली है। आज सबसे ज़्यादा जो प्रभावित क्षेत्र रहने वाला है वो कोटा संभाग और उदयपुर संभाग, कुछ अजमेर संभाग का भाग है ये वाला रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पे आज भारी बारिश का अलर्ट है वो रहेगा। विशेष तौर पे उदयपुर संभाग, कोटा संभाग, अजमेर संभाग के दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी, दक्षिणी पश्चिमी भाग है ये वाला जो मैंने लाल घेरा दर्शाया है, यहाँ पे आज भारी बारिश जैसी गतिविधियाँ देखने को मिलने वाली हैं, जिसमें अजमेर से लेकर पुष्कर के आसपास के क्षेत्र है, आसिंद, भीलवाड़ा के आसपास के क्षेत्र है, अंता बारा से लेकर कोटा, शाहबाद के आसपास के क्षेत्र है, कुछ बूंदी के आसपास के क्षेत्र है, झालरापाटन से लेकर झालावाड़ी के आसपास के क्षेत्र है, वही चित्तौड़गढ़ के निम्बाहेड़ा से लेके रावत भाटा चित्तौड़गढ़ के आसपास के क्षेत्र है, वही राजसमंद, कुंभलगढ़, उदयपुर, गोगुंदा, सायरा के आसपास का क्षेत्र है, या से लेके हल्दी घाटी के आसपास के क्षेत्र, वही प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा, कुशलगढ़, लूणवाड़ा के आसपास के क्षेत्र है, या से लेके डूंगरपुर शहर के आसपास के क्षेत्र है। इन सभी क्षेत्रों में आज भारी बारिश का अलर्ट रहेगा। तो यहाँ के जितने भी हमारे किसान भाई हैं उनसे विशेष सावधान रहने की हमारी ओर से हिदायत दी जाती है। नदी नालों से थोड़ा सा आप दूर जरूर रहे, क्योंकि यहाँ पे नदी नालों में थोड़ी सी पानी की आवक जरूर देखने को मिलेगी। कुछ एक नदी नाले हैं वो तेज़ गति से भी बह सकते हैं आगामी 24 से लेकर बहत्तर घंटों के दौरान, क्योंकि यहाँ पे बारिश की गतिविधियाँ लगातार जारी रहेगी। और पहले भी मैंने कहा है कि 5 मई तक बारिश की गतिविधियाँ हैं वो चुटपुट चुटपुट जारी रहने की संभावना इस बार बन रही है, यानी लगातार अगले 5 से 7 दिनों तक गर्जना वाली स्थिति राजस्थान के अलग अलग भागों में अलग अलग समय में देखने को मिलने वाली है। तो उदयपुर संभाग, कोटा संभाग और जो आपके अजमेर संभाग के जो किसान भाई हैं उनसे विशेष सावधान रहने की हमारी ओर से हिदायत दी जाती है। बात करते हैं जोधपुर संभाग के, तो जोधपुर संभाग के पाली के अधिकतर क्षेत्रों पे आज सुबह से ही बारिश की गतिविधियां जारी है। कल भी यहाँ पे तेज मूसलाधार बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिली थी, अंदर कल से ही देखने को मिल रहा है। और आज भी पाली के जो हमारे किसान भाई है उनको कोई राहत मिलने की संभावनाएं नहीं है, क्योंकि पाली में आज भी तेज मूसलाधार बारिश की गतिविधियां जारी रहेगी और अधिकतर क्षेत्रों पे बारिश की गतिविधियां देखने को मिलने वाली हैं। वहीं सिरोही के भी अधिकतर क्षेत्रों पे आज बारिश की गतिविधियां जारी रहेगी। आज दोपहर के बाद में विशेष तौर पे 3 बजे और 4 बजे के आसपास में और शाम को 6 और साढ़े छः बजे के आसपास में है सिरोही के अधिकतर क्षेत्रों पे गर्जना वाली स्थिति देखने को मिलेगी और अंदर जैसी गतिविधियां भी देखने को मिलने वाली हैं। वही बात करते हैं जालोर की, तो जालोर के भी आ, कल अधिकतर क्षेत्रों पे बारिश की गतिविधियां देखने को मिली थी। सांचौर से लेके चितलवाना के भीनमाल, बागोड़ा, सायला, जालोर, आहोर, रानीवाड़ा, इन सभी क्षेत्रों में कल हल्की से मध्यम तो कुछ एक स्थानों पे हल्की बारिश भी देखने को मिली थी, तो कुछ एक स्थानों पे तेज मूसलाधार जैसे कि चितलवाना, भीनमाल और बागोड़ा के जो भाग हैं यहाँ पे भारी बारिश जैसी गतिविधियां भी देखने को मिली थी तेज हवा के साथ में। तो बिल्कुल आज भी ऐसी ही संभावना रहेगी। दोपहर के 3 बजे के बाद में यहाँ पे मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। वैसे 2 बजे से ही गर्जना वाले बादल है वो बनने चालू हो जाएंगे, लेकिन 3 बजे के और 4 बजे के आसपास में कुछ बादल मजबूत होंगे और शाम को 6-7 बजे तक यहाँ पे तेज गर्जना के साथ में अंधड़ के साथ में बारिश की गतिविधियाँ चालू हो जाएगी और रात्रि को आज बारिश की गतिविधियाँ होने की 100% संभावनाएं बन रही हैं।
वही बाड़मेर की बात करें तो आज सुबह सुबह लगभग दोपहर के बारह बजे तक अधिकतर क्षेत्रों में मौसम साफ रहेगा, तीखी धूप खिली रहेगी और जालौर में भी बारह एक बजे तक तीखी धूप खिली रहेगी, फिर उसके बाद में बादलों की आवाजाही में बढ़ोतरी देखने को मिलने वाली है। और बाड़मेर के भी आज अधिकतर क्षेत्रों पे दोपहर के बाद में और शाम के समय में बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। जोधपुर के भी अधिकतर क्षेत्रों पे शाम के समय में बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। और जैसलमेर की बात करें तो जैसलमेर के जो ये वाला सीमावर्ती भाग है, यहाँ पे आज भारी बारिश की संभावनाएं शाम के समय में बन रही हैं। तो जैसलमेर के किसान भाई जो कि विशेष तौर पे इस जो सीमावर्ती क्षेत्र में रहते हैं, उन उनको विशेष अलर्ट पे रहने की ओर से हमारी ओर से हिदायत दी जाती है। अंधड़ भी बहुत तेज रहेगा, तो इस कारण से आप विशेष सावधान रहें। अब अंधड़ की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो अंधड़ की गतिविधियां हैं वो इस वाले बेल्ट में देखने को मिलेगी। ये वाला ये वाला जो बेल्ट मैंने बनाया है जोधपुर से लेके पाली के भाग, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा के भाग है, कुछ प्रतापगढ़ के उत्तरी भाग है, वही बाड़मेर के कुछ बालोतरा के आसपास के क्षेत्र, वही जैसलमेर के कुछ दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी भाग है। यहाँ पे तेज अंदर जैसी गतिविधियां हैं आज दोपहर के बाद में देखने को मिलेगी। और दूसरा जो बेल्ट बनने की संभावनाएं बन रही हैं वो यहाँ से ये वाला बन रही है, जयपुर से लेकर कुछ झुंझुनू, दौसा और अलवर ये वाला भाग है, यहाँ पे तेज अंदर की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। और बाकी इस वाले भाग में इस तरह से अरब सागर शाखा की ओर से मध्यम गति की हवाएं वो चलती रहेगी और इनके साथ में बादलों के आवागमन के साथ में बादलों का निर्माण भी होगा और यहाँ पे बारिश की गतिविधियां है दोपहर के बाद में देखने को मिलने वाली है। तो फिलहाल के लिए इस अपडेट में बस इतना ही, मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।